अस्सलाम दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं ठंडा ठंडा रिफ़्रेशिंग बहुत ही मज़ेदार सा नींबू और पुदीने का शरबत जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तो इसी के साथ मैं आपको इसका एक सिरप बनाना बताऊंगी जो आप इसको स्टोर कर सकते हैं और गर्मी होने तक आप इसको चला सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने चार बड़े पुदीने के बंच ले लिए हैं, जिसको मैंने देखिए तोड़कर अच्छे से धो लिया है और इसके काड़ी हमें नहीं तोड़ने हैं, सिर्फ इसके पुदीने के पत्ते ही हमें तोड़ना है। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है, जिसमें मैं ये सारा Pudina डाल लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हम सिरप बनाकर रेडी कर रहे हैं इसका। तो देखिए सारा Pudina मैंने मिक्सी जार में डाल लिया है। अब मैं इसमें डाल लूँगी यहाँ पर एक चम्मच saonf डाल लूँगी। अब यहाँ पर इसमें डाल लूँगी मैं saonf डालने के बाद एक गिलास ठंडा पानी डाल लूँगी फ्रेंड्स, इसमें पानी ठंडा होना चाहिए। अब इसमें डाल लूँगी मैं थोड़े से ice cubes डाल लेंगे, जिससे कि पुदीने का कलर अच्छा रहेगा। अब इसको मैं बारीक सा पीस लेना है हमने। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको बारीक सा पीस लिया है। अब एक मैंने यहाँ पर सॉस पैन ले लिया है, इसके ऊपर रख लेंगे हम एक छन्नी और छन्नी में जो हमने सारा पीसा है ना, ये सारा पुदीने का मिक्सचर हम इसमें डाल लेंगे। तो देखिए डालकर हमने इसको चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसका जो पानी है ना, इसका जो पल्प है ना, वो पूरा निकल जाएगा पुदीने का। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको पूरा निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो बचा हुआ ना इसके ऊपर भी थोड़ा सा ठंडा पानी डाल लेंगे और ये सारा इसमें से निकाल लेंगे, ताकि इसमें से पूरा अच्छा पुदीने का फ्लेवर इसमें आ जाए। और ये जो ऊपर वाला है हमने जो छान लिया है, ये वेस्ट हो गया है, हम इसको निकाल देंगे। तो देखिए इसको हटा लिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारा ये जो पुदीने का पल्प है ना, इसको इसमें हम डाल लेंगे यहाँ पर कुछ चीज़ें, जिससे कि ये हमारा सिरप बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनेगा फ्रेंड्स। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने ले ली है आधा कप पिसी हुई शक्कर। तो देखिए शक्कर को आप मिक्सी जार में डाल लीजिए और बारीक सा पीस लीजिए। तो आधा कप मैंने यहाँ पर पिसी हुई शक्कर डाल ली है फ्रेंड्स। इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे शक्कर को। तो देखिए अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जिससे कि हमारा ये जो सिरप है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा फ्रेंड्स। इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर आधी चम्मच भुना ज़ीरा का पाउडर डाल लिया है इसमें और आधी आधी चम्मच से भी कम थोड़ा सा यहाँ पर मैंने kali mirch powder डाल लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, आधी चम्मच यहाँ पर मैंने jalzira जो आता है ना, दस रुपये वाली पैकेट जो आती है, वो मैंने आधी चम्मच इसमें डाल ली है। और साथ ही इसमें डाल लेंगे आधी चम्मच kala namak डाल लेंगे और सारी चीज़ों को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स, अगर आपके पास jalzira ना हो तो। तो देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच Vinegar. तो देखिए फ्रेंड्स, Vinegar डालने से क्या होगा, जो हमारा सिरप है ना जल्दी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जब तक ये गर्मियाँ है ना, जब तक ये बहुत अच्छा चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन ड्रॉप मैंने ग्रीन फूड कलर के डाल लिए है। ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन थोड़ा कलर अच्छा आएगा इसके लिए मैंने इसमें डाल लिया है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। अब देखिए इसको मैंने गैस पर रख लिया है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अच्छे से उबाल आ गया है इसमें। तो अब हम एक बार इसको फिर से मिक्स कर लेंगे और इसको तब तक हमने पकाना है फ्रेंड्स जब तक ये चिपचिपा ना हो जाए। तो तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसी तरह से पका लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये बहुत अच्छे से पक गया है और ये चिपचिपा भी होना शुरू हो गया है। तो हमें यहाँ पर इसकी कोई तार की चाशनी नहीं बनाना है। तो ये देखिए इस तरह से चिपचिपा होना चाहिए, बस इतना ही हमने इसको पकाना है। तो फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसको गैस से निकाल लेंगे। हल्का सा ठंडा होने देंगे फ्रेंड, जब तक इसको हम साइड में रख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये हल्का सा ठंडा हो गया है। अब हम इसमें क्या करेंगे यहाँ पर, तो देखिए फ्रेंड जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ना तो ये सिरप अच्छे से गाढ़ा होता जाएगा। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने पाँच नींबू ले लिए थे जिसका मैंने रस निकाल लिया है यहाँ पर, तो इसको मैं छान कर डाल लूँगी। तो यहाँ पर मैंने पाँच नींबू का रस डाल लिया है। यहाँ पर नींबू आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए एक बार इसको मिक्स कर लेंगे। अब क्या करेंगे, हम इसको स्टोर करेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए इसको स्टोर करने के लिए यहाँ पर मैंने इस तरह की एक बॉटल ले ली है। तो ये जो सारा सिरप है ना, हम इस बॉटल में डाल लेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स, जैसे जैसे ये सिरप ठंडा होता जाएगा ना, ये हल्का हल्का सा अच्छे से गाढ़ा होता जाएगा। तो आराम से आप इसको फ्रिज में रखकर तकरीबन छः महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। आपको जब भी शरबत बनाना हो ना, आप इसको निकाल लीजिए और मिक्स कर लीजिए ठंडे पानी में शक्कर डालकर, तो आपका आसानी से शरबत बनकर रेडी हो जाएगा। तो चलिए देखिए इसका शरबत बनाएंगे हम। तो इसके लिए देखिए मैंने एक सॉस पैन में ठंडा पानी ले लिया है, जिसमें मैंने शक्कर डाल लिया है तीन से चार बड़े चम्मच। तो यहाँ पर अपने टेस्ट के हिसाब से आप शक्कर डाल लीजिए फ्रेंड्स। तो मैंने शक्कर पीस कर डाली है, जैसे कि मैंने बताया था, मैंने पाउडर शुगर इसमें डाला है ताकि ये जल्दी से घुल जाएगी इसमें। तो देखिए शक्कर घुलने के बाद साथ ही मैंने थोड़े से पुदीने के पत्ते हाथ से तोड़ कर डाल लिए हैं इसमें, जिससे बहुत ही रिफ़्रेश हमारा शरबत बनेगा। और थोड़े से नींबू के स्लाइसेस में इस तरह से कट कर कर डाल लिए हैं मैंने, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा फ्रेंड्स। आप देखिए यहाँ पर मैंने थोड़े से सब्ज़ा बीन्स को भिगा कर रख लिया था पानी में दस मिनट के लिए। तो ये यहाँ पर मैंने सब्ज़ के बीन्स डाल लिए है इसमें। इससे क्या होगा, इसकी तासीर ठंडी होगी और ये बहुत अच्छे लगेगा पीने में। अब जो हमने सिरप बना लिया था ना फ्रेंड्स, वो सिरप मैंने इसमें डाल लिया, तकरीबन तीन से चार बड़े चम्मच सिरप डाल लिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर डाल लेंगे हम थोड़े से ice cubes. तो फ्रेंड्स जब हम इसको सर्व करेंगे ना, तभी हम इसमें ice cubes डालेंगे, तो बिल्कुल भी हमारा शरबत फीका नहीं पड़ेगा। तो देखिए अब मैं इसको निकाल लूँगी एक जग में। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी आसानी से हमने इसका सिरप बनाकर रेडी कर लिया है। और शरबत तो बहुत ही जल्दी बन जाता है। जब सिरप रेडी होना तो आप, आप ठंडे पानी में शक्कर को मिक्स कर लीजिए और यहाँ पर थोड़ा सा Pudina और थोड़े से नींबू के स्लाइसेस डालकर आप सिरप डाल लीजिए और आपका शरबत रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपने इस गर्मी में इस शरबत को तो बनाना बनता है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको ग्लासेस में सर्व कर रही हूँ और ऊपर से डाल लूँगी थोड़े से आइस क्यूब। यहाँ पर रेडी है हमारा बहुत ही ठंडा ठंडा रिफ़्रेशिंग नींबू पुदीने का शरबत। तो देखिए फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि इस गर्मी में इस ठंडा ठंडा रिफ़्रेशिंग शरबत को बनाना बनता है फ्रेंड्स, तो ज़रूर से बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए फ्रेंड्स कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।